Good morning everyone, welcome to civil services study. Next test पर आ जाइए UPPSC RO/ARO के लिए प्रैक्टिस करेंगे। इसमें हम जीएस के प्रश्नों पर 140 प्रश्न आएंगे आरओ एआरओ में जीएस के। इन 140 प्रश्नों में से 12 से 15 प्रश्न, ठीक है, एक दो प्रश्न रीजनिंग के, एक दो प्रश्न मैथ के आते हैं, ठीक है, यानी लगभग 132 या 135 36 प्रश्न जीएस के आते हैं इसमें। बाकी 60 नंबर जो है, और 60 नंबर यानी 60 क्वेश्चन, 140 नंबर यानी 140 क्वेश्चन, ये हिंदी के हैं। सेकंड मीटिंग में इसका एग्जाम है, इसका फर्स्ट मीटिंग में होता है। दोनों को जोड़कर ही मेरिट बनती है, ठीक है, इसलिए दोनों हिंदी भी ज़रूरी है इसमें और इसमें जीएस भी ज़रूरी है। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो प्लेलिस्ट बना रखी है, इसकी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, वहाँ पर आप टेस्ट नंबर 1 से लेकर इस टेस्ट तक पहुँच सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 है, शेरशाह सूरी का अंतिम अभियान निम्नलिखित में से किस राज्य के विरुद्ध था, बताइए। शेरशाह सूरी का अंतिम अभियान किस राज्य के विरुद्ध था? मालवा, कन्नौज, कालिंजर, गौड़। कालिंजर के विरुद्ध था। तो शेरशाह सूरी का अंतिम विजय अभियान 1545 में कालिंजर के विरुद्ध था। इसी अभियान के दौरान एक बम गोला फटने से शेरशाह सूरी की मृत्यु हो गई थी। अभी लोअर पीसीएस जो मेंस हुआ था उसमें शेरशाह सूरी का वास्तविक नाम पूछा था, तो शेरशाह सूरी से बनते हैं प्रश्न। क्वेश्चन नंबर 2 पर आ जाइए। कश्मीर के शासक जैनुल आबिदीन का वास्तविक नाम निम्नलिखित में से क्या था? अली शाह, हसन शाह, हैदर शाह, शाही खां। जैनुल आबिदीन का वास्तविक नाम था क्या? शाही खां। तो कश्मीर के शासक जैनुल आबिदीन का वास्तविक नाम शाही खां था। उदार नीतियों के कारण इसे कश्मीर का अकबर तथा मूल्य नियंत्रण के कारण इसे कश्मीर का अलाउद्दीन भी कहा जाता है, याद रखिएगा। हल्दी घाटी के युद्ध में महाराणा प्रताप की राजपूत सेना का सेनापति निम्नलिखित में से कौन था, बताइए। हल्दी घाटी के युद्ध में महाराणा प्रताप की राजपूत सेना का सेनापति था कौन? हकीम खां सूर, ठीक है। और मुगलों की सेना की तरफ से कौन था? मान सिंह। ये पूछ लिए जाते हैं एग्जाम में। तो हल्दी घाटी का युद्ध हुआ कब था? 1576 में मुगल सेना और महाराणा प्रताप के बीच। इसमें मुगल सेना का नेतृत्व कर रहे थे मान सिंह, ठीक है, और राणा प्रताप की सेना का नेतृत्व कर रहे थे हकीम खां सूर नामक एक अफगान। नंबर 4 पर आ जाइए, Mohammed Anglo Oriental College Aligarh की स्थापना निम्नलिखित में से किस वर्ष हुई थी? आपको याद आ रहा हो सर सैयद अहमद खां का नाम, तो समय था वो 1875, 1875। तो Mohammed Anglo Oriental College Aligarh, जिसे वर्तमान समय में अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय के नाम से जाना जाता है, इसकी स्थापना सर सैयद अहमद खां ने 1875 में की थी।
नंबर फाइव पर आ जाइए, निम्नलिखित में से कौन सी मुद्रा छत्रपति शिवाजी के राज्य में प्रचलित रजत मुद्रा नहीं थी? रुपया, लारी, टका, रुका। लॉरी है, टका है, रुका है, रुपया नहीं है। तो छत्रपति शिवाजी के राज्य में प्रचलित रजत मुद्राएं कौन कौन सी थी? लॉरी, टका, रुका। मराठा साम्राज्य में रजत मुद्रा के रूप में रुपया का प्रचलन नहीं था। नंबर सिक्स है, दिल्ली सल्तनत के किस शासक ने अपने आप को खलीफा घोषित किया था? किसने किया था? मोहम्मद बिन तुगलक, मुबारक खिलजी, अलाउद्दीन खिलजी या बलबन? स्वयं को खलीफा बताइए, बताइए कौन में? बलबन में और मुबारक खिलजी में कौन है? मुबारक खिलजी। तो कुतुबुद्दीन मुबारक खिलजी दिल्ली सल्तनत के खिलजी वंश का शासक था। इसका कार्यकाल है तेरह सौ सोलह से तेरह सौ बीस तक और इसने स्वयं को खलीफा घोषित किया था। कुसुम एक तिलहनी फसल है, इसका वैज्ञानिक नाम क्या है बताइए क्या है? ग्लाइसिन मैक्स, रिसिनस कम्युनिस या कॉर्थेमस टिक्टोरियस? क्या है? Carthamus tinctorius, option number C. तो कुसुम जो है वो एक तिलहनी फसल है और इसका वैज्ञानिक नाम है कॉर्थेमस टिंक्टोरियस। जौ के अंकुरित बीजों के किण्वन से बनी शराब को क्या कहेंगे आप? जौ के अंकुरित बीजों के किण्वन से बनी शराब क्या कहलाती है? रम, वोडका, वाइन, बियर। बियर कहलाती है, बियर। तो बियर जो होती है वो जौ के अंकुरित बीजों के किण्वन से बनाई जाने वाली शराब है। क्वेश्चन नंबर नाइन पर आ जाइए। नवाब शुजाउद्दौला की बेगम का प्रसिद्ध मकबरा बहु बेगम का मकबरा निम्नलिखित में से किस स्थान पर स्थित है? बहु बेगम का मकबरा आजमगढ़, लखनऊ, प्रयागराज या फैजाबाद? बताइए कहाँ पर? फैजाबाद में है। तो नवाब शुजाउद्दौला अवध के नवाब थे, इनकी पत्नी का जो मकबरा है वो फैजाबाद में स्थित है, जो बहु बेगम का मकबरा के नाम से जाना जाता है। दसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से गैसों के उस युग्म का चयन कीजिए जो, जो गोताखोर जो हैं जब पानी में जाते हैं तो सांस लेने के लिए अपने साथ लेके जाते हैं। उन सिलेंडर में क्या भरी होती है? ऑक्सीजन तो होगी, ऑक्सीजन के साथ क्या होती है? नाइट्रोजन, ऑर्गन, नियॉन या हीलियम? बताइए क्या होती है? ऑक्सीजन और हीलियम भरी होती है उनमें। तो जब गोताखोर जो है वो जल के भीतर जाते हैं तो एक गैस बैग लेकर जाते हैं अपने साथ, ताकि सांस लेने में परेशानी ना हो उनको। और गोताखोरों के लिए ऑक्सीजन और हीलियम का मिश्रण जो है वो प्रयोग किया जाता है उन सिलेंडरों में।
ग्यारहवां प्रश्न है, भारतीय लघु उद्योग विकास बैंक सिडबी का मुख्यालय निम्नलिखित में से कहाँ स्थित है? सिडबी का मुख्यालय है उत्तर प्रदेश के किसी एक शहर में, लखनऊ में है। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी। तो भारतीय लघु उद्योग विकास बैंक सिडबी का मुख्यालय कहाँ है? उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में, गोमती नदी के किनारे, मतलब लखनऊ बसा है। और गोमती नदी कहाँ से निकलती है? फुलहर झील से। बारहवां प्रश्न है, लाठी क्लब की स्थापना निम्नलिखित में से किसने की थी? लाठी क्लब की स्थापना किसने की थी? लाला लाजपत राय लगाकर गलत मत कर दीजिएगा, इसका उत्तर है बाल गंगाधर तिलक। तो लाठी क्लब की स्थापना की थी बाल गंगाधर तिलक ने, सीधे सीधे याद रखिएगा। लाल, ठीक है, बाल और पाल, ये भी पूछ ले जाते हैं कभी कभी। तो लाल का मतलब लाला लाजपत राय, बाल बाल गंगाधर तिलक और पाल बिपिन चंद्र पाल। नंबर थर्टीन पर आ जाइए, इंपीरियल गजेटियर के संकलनकर्ता निम्नलिखित में से कौन थे? Colin Clark, William Wilson Hunter, Charles Elliot या विलियम डिगली। इंपीरियल गजेटियर के संकलनकर्ता कौन है? William Wilson Hunter, option number B. तो विलियम विल्सन हंटर उच्च कोटि के शिक्षाविद, ग्रंथकार और सांख्यिकीविद थे। उन्होंने भारत के सांख्यिकीय सर्वेक्षण का प्रबंधन किया और 1875 से 1877 ईस्वी में बंगाल का सांख्यिकीय विवरण 20 खंडों में प्रकाशित किया। इसके साथ ही उन्होंने 23 खंडों वाली इंपीरियल गजेटियर ऑफ इंडिया का प्रकाशन कराया। नंबर 14 पर आइए, निम्नलिखित में से कौन सा शैल समूह भारत में अधिकतम मात्रा में कोयला प्रदान करता है? तो धारवाड़ में तो खनिज है, कोयला है गोंडवाना समूह में, बी है इसका आंसर। तो भारत में पाया जाने वाला लगभग अट्ठानवे प्रतिशत कोयला गोंडवाना क्रम की चट्टानों में पाया जाता है। पंद्रहवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा जो है वो सही सुमेलित नहीं है? राजद्रोही सभाओं को रोकने का अधिनियम 1908, विस्फोटक पदार्थ अधिनियम 1908, फौजदारी कानून संशोधन अधिनियम 1908, समाचार पत्र अपराधों के लिए प्रोत्साहन अधिनियम भी 1908। इनमें से एक पक्का गलत है, तीन करेक्ट हैं। देखिए, राजद्रोही सभाओं को रोकने का अधिनियम 1908 नहीं है, ठीक है, 1907 है, बाकी सारे सुमेलित हैं। तो भारत में क्रांतिकारी गतिविधियों को रोकने के लिए ब्रिटिश सरकार ने कई दमनकारी कानून पारित किए, जिसमें राजद्रोही सभाओं को रोकने का जो अधिनियम है वो 1907 में पारित किया गया था, ना कि 1908 में। विकल्प में दिए गए सारे बाकी सम्मिलित हैं। नंबर 16 पर आ जाइए, वायुमंडल की लंबवत संरचना में सबसे निचली सतह कौन सी होती है? देखिए बताइए।
देखिए सबसे नीचे होती है ट्रोपोस्फियर, इसको बोलते हैं क्षोभ मंडल, इसके ऊपर होती है स्ट्रेटोस्फियर, इसको बोलते हैं समताप मंडल, उसके ऊपर मिलेगा मीजोस्फियर, उसके ऊपर थर्मोस्फियर, फिर ऊपर है सबसे हेक्सोस्फियर। तो ट्रोपोस्फियर हो जाएगा, ठीक है, क्षोभ मंडल सबसे नीचे होती है। तो वायुमंडल की लंबवत संरचना में जो है क्षोभ मंडल यानी ट्रोपोस्फियर सबसे निचली परत है। धरातल से अगर आकाश की ओर वायुमंडल की परतों का सही अनुक्रम हम देखें, ये पूछ लिया जाता है इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग ऑर्डर में, अधिकतर इंक्रीजिंग में ही पूछता है। तो ट्रोपोस्फियर सबसे पहले, उसके बाद स्ट्रेटोस्फियर, फिर मीजोस्फियर, थर्मोस्फियर, उसके बाद है हेक्सोस्फियर, ठीक है। आइनोस्फीयर भी कभी कभी डाल देता है, तो आइनोस्फीयर मीजोस्फियर के बाद रहेगा। नंबर 17 पर आ जाइए, 2011 की जनगणना के अनुसार यदि बात करें तो भारत में निम्नलिखित में से 21 राज्यों में अनुसूचित जाति यानी शेड्यूल कास्ट जनसंख्या जो है वो शून्य है। इसमें एससी आबादी शून्य कहाँ पर है? केरल में तो है, सिक्किम में भी है, असम में भी है, शून्य है नागालैंड में, ठीक है। तो बी हो गया इसका आंसर। नागालैंड नहीं होता तो अंडमान निकोबार में भी शून्य है, ठीक है, लक्षद्वीप में भी शून्य है, अरुणाचल में भी। तो 2011 की अंतिम जनगणना के अनुसार, ठीक है, अभी तक आधार बेस 2011 की जनगणना ही है, क्योंकि किसकी तो हुई नहीं अभी तक कोविड के चक्कर में। तो 2011 की अंतिम जनगणना के अनुसार अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, लक्षद्वीप, अंडमान निकोबार द्वीप समूह में अनुसूचित जाति यानी एससी जनसंख्या शून्य है। सर्वाधिक अनुसूचित जाति जनसंख्या जो है वो भारत के उत्तर प्रदेश राज्य में है और न्यूनतम की बात करें तो वो है मिजोरम में, ठीक है। और इसके अतिरिक्त यदि प्रतिशतता की दृष्टि से देखें एससी आबादी, अनुसूचित जाति की आबादी, तो उसका भी नाम याद रखिएगा, वो पंजाब राज्य है। अठारहवां प्रश्न है, निम्नलिखित जनगणना वर्षों में किसे भारत के जनांकीय इतिहास में महान विभाजक के रूप में जाना जाता है? यह प्रश्न इंपॉर्टेंट है, बहुत पूछा गया पहले एग्जाम में। बताइए, भारत के जननांकीय इतिहास में महान विभाजक जो वर्ष है वो कौन सा है? वो है 1921। तो वर्ष 1921 को भारतीय जननांकीय इतिहास में महान विभाजक के रूप में जाना जाता है, सीधे सीधे याद रखिएगा। नंबर 19 पर आ जाइए, निम्नलिखित में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? एक तरफ है देश और उसके सामने है लौह अयस्क उत्पादन क्षेत्र। कारागंडा कजाकिस्तान में, क्रीवाय राग यूक्रेन में, नॉर्मंडी जर्मनी और पिरेनीज फ्रांस।
देखिए कारागंडा कजाकिस्तान सही है, क्रीवाय जो है यूक्रेन का लोह अयस्क उत्पादन क्षेत्र है, पिरिनीज फ्रांस का है, नॉर्मंडी लोहा अयस्क उत्पादन क्षेत्र जो है वो फ्रांस का है, ठीक है, नॉर्मंडी फ्रांस, पिरिनीज भी फ्रांस, जर्मनी का नहीं है। तो करेक्ट करेक्ट करेक्ट, ये हो गया अपना इनकरेक्ट सी यहाँ पर। तो नॉर्मंडी जो लोहा अयस्क क्षेत्र है वो जर्मनी में नहीं है बल्कि फ्रांस में स्थित है, अन्य सभी सुमेलित हैं। बीसवां प्रश्न है, सफ़ेद प्रकाश में सफ़ेद प्रकाश में उपस्थित निम्नलिखित रंगों में से कौन सा रंग शीशा के प्रिज्म द्वारा सबसे कम विचलित होता है? विचलन या फिर प्रकीर्णन या फिर स्कैटरिंग। देखिए जिस प्रकाश की तरंग दैर्ध्य यानी वेवलेंथ सबसे अधिक होगी वो सबसे कम विचलित होगा, और जिस प्रकाश की तरंग दैर्ध्य सबसे कम होगी वो सबसे अधिक विचलित होगा। तो बैंगनी रंग की तरंग दैर्ध्य सबसे कम होती है, सबसे अधिक विचलित होता है वो, और लाल रंग का जो प्रकाश होता है उसकी वेवलेंथ सबसे अधिक होती है तो वो सबसे कम विचलित होगा, सबसे कम स्कैटरिंग होगी उसकी, ठीक है, सबसे कम प्रकीर्णन होगा। तो देखिए रंग का जो प्रकीर्णन है यानी स्कैटरिंग या विचलन उसकी तरंग दैर्ध्य यानी वेवलेंथ पर निर्भर करता है। जिस प्रकाश, जिस रंग के प्रकाश की तरंग दैर्ध्य सबसे कम होती है उस रंग का जो प्रकीर्णन होता है यानी विचलन होता है वो सबसे अधिक होता है, और जिस रंग के प्रकाश की वेवलेंथ यानी तरंग दैर्ध्य सबसे अधिक होती है उस रंग का जो प्रकीर्णन होता है यानी स्कैटरिंग विचलन होगा वो सबसे कम होगा। लाल रंग की तरंग दैर्ध्य यानी वेवलेंथ सबसे अधिक होने के कारण इसका विचलन सबसे कम होता है, इसलिए खतरे के सिग्नल जो है वो लाल रंग के दिखाई बनाए जाते हैं। अब रेलवे में भी देखा होगे, ठीक है, ट्रेन को पास आउट करने के लिए तो लाल रंग का यूज़ करते हैं उसमें, ताकि रेड बिल्कुल फैलता नहीं है, लाल कलर बिल्कुल एक बिंदे टिप की तरह दिखाई देता है, ठीक है, और दूर से नज़र आ जाता है। तो ट्वेंटी प्रश्न थे, इनकी प्रैक्टिस एक बार कर लीजिएगा। धन्यवाद।